किसान हो रहे जाग्रों तो कई गुना हो रही आए खेती के नए तरीकों को अपना था किसान पॉली हाउस तक्नीक से किसान हो रहे मालमार सरकार भी दे रही सहोग तो किसान हो रहे जाग्रों समय के साथ खेती को लाबधायक बनाने के लिए खेती की तरीके बदल गए हैं पॉली हाउस खेती कृशी का एक नवाचार है जहां किसान जिविदार कारकों को नियंद्रित करके उप्योगत वातवरण में अपनी कृशी गति विद्यों को जारी रख सकते हैं यह क्यान वर्दक तरीका किसानों को कई लाब निकालने में मदद करता है लोग पॉली हाउस खेती में गहरी दिल्चस्पी दिखा रहे हैं क्योंकि यह अधिक लाब धायक है और पारंप्रे खुली खेती के तुलना में इसके जोखिम बहुत कम हैं साथ ही यह एक ऐसी विदी है जिसमें किसान पूरे वर्डश फसल होगा सकते हैं चीन के बाद भारत दुनिया का तूसरा सबसे बड़ा आबादी वाला देश है और इतनी बड़ी आबादी को खाना खिलाना एक चनौती है इस चनौती सिने पटने के लिए साल भर फसल होगाना जरूरी है ऐसे में हर्यारा के काफे किसानों ने ना सिर्फ पॉलियाहुस की तक्नीक को हनाया बलकि आज के समय में अपनी आए को कई गुना बढ़ाने का दामनी कर रहे हैं इनी में से एक किसान है सोनिपत के मनौली गाओं के प्रगतिशी किसान दिनेश कुमार यह अपने दो एकल के पॉली हाउस में अलग-अलग सबज्या होगा रहे हैं और आज लाखों कमा रहे हैं दिनेश कुमार ने फिलाल कुकंबर बीज लगाए हैं साथी उन्होंने डिटेल में बताया कि पॉली हाउस को लेकर बहुत से ध्रांतिया फैलाई जा रही हैं जो पूरी तरह से घलत हैं इसे समझने के दरुवत है और यह बहुत ज्यादा नाबधायक है वास्तों में यह अग्रिकल्चर की बड़ी हायर टेक्नलोजी है और इसको समझना बड़ा जरूरी था कारण कोई बड़े नहीं है फैलियोर्टी के कारण इसलिए बने हुए कि किसान ने इसके अग्रोनोमी को या इसके ग्यान को लिया नहीं और वह तुरत जल्दी करके इ मैंने इसमें सीडलेस कुकुंबर लगाया हुआ है जो एक सर्दियों में कोशिस कर रहा हूं इसमें से फसल लेने के और मेरी फसल चल भी पड़ी है बहुत अच्छे से आप देख भी रहे हो अभी पॉली हाउस में यह टेक्नोलोजी 100% फेल नहीं है क्योंकि मैंने जो किया है या हरियाना में जब सुरुआ थी सबसे पहले लगाने वाड़ों में मैं था पॉली हाउस और मैंने इसकी अग्रोनोमी को अच्छे से सीख के और तब मैं इसमें इस चेतर में आया कुछ समय हमारे साथ भी ऐसा हुआ कि हमें लगा कि बहुत ही खतरनाक टेक्नोलोजी है और इसमें हम उतना नहीं कर पाएंगे और पैसा जादा लग रहा और इनकम कम है लेकिन दीरे दीरे दो तीन साल बात जैसे हमने इसके जो चैलेंज थे उनको देखा उनको सोट आउट किया और इसके साथ काम करना शुरू किया तो हमें उनमें सफलता मिलने लगी और इतनी लोगों को पिचाण में प्रतिसत लोग इसमें फेल जा रहे हैं उनको यकीन ही नहीं हो पा रहा कि इसमें इतना संभव है उसका कारण है कि एक तो इसकी साइंस को समझना बड़ा जुरूर है अगर आप इसकी साइंस समझे बगेर एक आम खेती आम पेटरन से इसमें काम कर आया और उसने फसलों को बरबाद भी किया हमें भी लगा कि भी पॉली आउसों को बंद कर देना चीए तो ठीक ही नहीं हो सकता लेकिन हमने धीरे-धीरे खोजते-खोजते उसके भी हमने और गोंडे और आज हम फिर दोबारा है जो है ना बड़े सफलता पूर्व फसलों क लेने लग रहे हैं गैप कहा है गैप सफल और सफल किसान में केवल थोड़े से ग्यान का है वह क्या हो रहा है कि उसको मास्टर बनने की बजाए एक स्टूडेंट बनके अगर इसको सीखे ना तो इसके जितने चेलेंज है कुछ नहीं जो छोटे-छोटे चेलेंज है उनको सोट आउट करना है और उनके सोलूशन निकालना है हमने उनी चीजों को किया प्रेक्टिकल करके देखा और हम सफल होगे अब सच्छा यह है कि पिछली बार मैंने कैप्सिकम भी लिया था मैंने पंदरा लाग रुपे कड़का कैप्सिकम भी वेचा मैंने 6-7 लाग रुप और मैं आपको अस्वस्त करना चाहता हूं कि अगर आपको यह लगता है कि टेकनोलोजी तो मेरे से आप मिल सकते हैं और मैं आपको इसके बारे में बता सकता हुं क्योंको और मैं दुनिया के तो आप इस टेकनोलोजी को अपनाईए और किसानों को मैं यह इंस्पायर भी कर रहा हूं इस चीज के लिए कि कहीं ना कहीं अग्यान में या पैसा सुनके या स्ट्रक्चर के बारे में सुनके या यह सोच के पडोशी के पोली आउस पे लाल बत्ती की गाड़ी आ रही है इस इस चक्र में तो बिलकुल नाफस है क्योंकि जो ट्रेनिंग लेके इस काम को कर रहा है और उन जो सफल किसानों से जो मिलके काम कर रहा है वह सो प्रतिसत सफल होगा और बाकि सबसे पहले इस टेकनोलोजी को समझाना जरूरी है इसी से प्रेरित होकर यम्नानगर के को परंपरागत खेती करते थे लेकन 2019 में वह अपने भाई से प्रवावित हुए और उन्होंने बागवानी विभाग से संपर किया जिसके बार घरोना में उन्होंने ट्रेनिंग ली और एक एकड़ में पॉली हाउस लगाया किसान ने बताया कि पॉली हाउस के लिए सरकार कि तरब से उन्हें 65 फीजडी अनुदान मिला और जब उन्होंने पॉली हाउस में खेती शुरू की तो उन्हें पता लगा कि इसमें कम खाथ और कम पानी देकर ज्यादा उत्पारण किया जा सकता है प्रगतिक फिल किसान विजय ने बताया कि पॉली हाउस में किसी मौसम म कि विवरीद भी दापमान को किया जा सकता है किसान इंदिनों रंगीन शुम्लमेर्च और खीरे की खेती कर रही है विजय का कहना है कि एक तरफ प्रंपरागत खेती करते हुए उनके खेतों की उपचाओ शर्ति काफी कम हो रही थे तो वहीं उसमें पानी का भीज ज्याद करना मिली मैं पहले उपन में खिर्टि कर रहा था तो उसमें मुझे कोई खास लाब नहीं हो रहा था तो बड़े भाई ने मेरे को मोटीव किया और गहुंडा जाके मैंने ट्रेनिंग इलीश की और वहां से ट्रेनिंग लेके मैंने अपना लगाया उससे मुझे अच्छी प्रोफिट हुआ और उसके बाद मैंने दूसरा प्लाट भी रदाया मेरे बस अब दो प्लाट है और मुझे अच्छी इनकम हो रही है और पाने की विश्य में काफी बचाता है पाने भी बहुत कम लगता है इसके मदर हम कल्दार सिमुला में चुगाते हैं जो लाल और पी मैं लेकिन उसके मरगें मार्केट का जएधा दूर है उमकि लिखकत आती है तो कि इसको को इनुट जा जने मैं उर्म फूर गराब हो जाएं प्रिस सिरकार ने सीड काफी महांगा है पोलिय उसका जो है और उसकी जो है गोवर्मेंट सीडलिंग पे सबसीड़ी जे रही है मेरे अब दो एकड़ मेरे प्लाट लगे हुए है उनको मैं यह क्याना चाहूंगा कि आप उपन खेती वजाए प्रोटरिटीव खेती में आए जिससे आप अच्छी इंकम प्राप्त कर सकें का कफी अच्छा योगदान है वो हमें समय समय पर गाइडलाइन देते रहते हैं और जो कोई हमें दिक्कत होती है उसका मतलब वो निजान करते हैं पॉली आउस खेती उपोड़ावा देने के लिए पॉली आउस सबसीडी सहेग कई कदर ऊठाएगाएं यह सबसीडी लेकर किसानों क अप्री जेव से हापनी कमपैसे देने पड़ रहे हैं कई ग्रामिर बैंक पॉली हाउस सबसीडी और रिल भी प्रदात कर रहे हैं संचेव में पॉलि हायूज सबसीडि किसानों को पॉलि हायूज कहती को बढ़वा देने और पारंपरि खुली खेती से जिड़े भारी नुक्सान से किसानों को बचाने के लिए दी जाने वाली मौत्रिक साहता है। हर्याण ना की बाऄवाने विवाथ की तरब से मेरा पानी मेरा विराष्ट यूजना के तहर किसानों को कम दाम में ज्यादा मुनाफ़े दिने वाले खहिती के लिए फिरे रिस्पिया जा रहा है ऐसे करने वाले किसानों को सरकार की तरब से सबसीडी के रूप में रोटसाहन लाशी बे दी जाती है फिलाल पॉली हाउस खेती के अगर बात करें तो इसमें शुरुआत में तो मेहनद जरूर लगती है लेकर उसके बात आपकी आय भी इतनी बढ़ जाती है जिसकी कभी आपने कल्पना भी ना की होगी